हेलो दोसो कैसे हो आप लोग आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज मैंने मंगा लिया है एक ट्राइपॉड गोरिला ट्राइपॉड है किस कंपनी का है कितने का मुझे डील पड़ी है और किस तरह से इसका यूज होता है फॉन में दिखने में कैसा है क् इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए है तो नीचे नेट किलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है वहां पर क्लिक कर दीजिए बैल ऐकन को दबा दीजिए ताकि आपको इस तरह की और भी लेटेस्ट वीडियो टेकने क है और शिक्स मंत की इसकी वारंटी होती है और यह है डिजी टैक का गोरिला ट्राइपॉड बहुत थी ज्यादा इस्पेशल फीचर से और एक एक एक्स्टा शीर इसके साथ आती है वह मैं आपको दिखाता हूं तो यहां पर यह कुछ इस तरह का दिखता है डिजिए गोरि किलो तक का लोड आसानी से उठा लेगा यह और इसकी मैक्सिम हाइट है 240 mm है और 210 साथ मम की हैट तक यह फोल्ड हो जाता है जब बं रहता है 240 रहता है और जब खुलता है तो दो सुआट तक हो जाता है इसका जो वेट है बहुत ही कम है लेकिन बहुत ही मजबूत है एक सो ग्राम का वेट है इसका और बहुत ही मजबूत है टाइम की कमी है तो आप कुछ नहीं है इसके अंदर तो इसको और देखते हैं क्या क्या चीजे हैं चलो सारी चीजे आई है मुझे पहले डर यही रहता है कि कोई चीज मिस ना हो गई हो वरना वापस करना पड़ेगा कोलना अपड़ेगा तो एक ही बहुत मजबूत मुवाइल होल्डर मिल जाता है अलग से खरीदना नहीं है बहुत मजबूत है और इस तरह से यह इस तरह से यह बढ़ा हो जाता है तो बहुत मजबूत है मैं अपने हाथ से फील कर रहा हूं बहुत मजबूत है अंदर की तरह रव कि यहां पर आपको एक Bluetooth का स्विच मिल जाता है इसको अप चावी के चले की तरह भी इस्तमाल कर सकते हैं यहां पर बिलिदा सकते फोटो और कैमरा आप इससे चला किस सकते हैं फोटो और कैमरा ओन कर सकते हैं इसके वाद यहां पर यहां पर इस Bluetooth में बैटरी लगी हुई है तो जब भी आपको on करना है तो इसको on mode में रखे है वैसे off mode में रखे है जब bag में रखना है घर में रखे रहना है ताकि इसकी बैटरी खतम नहीं हो जल्दी और वैसे भी बैटरी काफी जाद चलती है जितनी बार क्लिक होता है यह plastic rubber है और यहां पर एक switch दिया हुआ है instant release के लिए इस switch को जैसे ही दबाते हैं तो यह आप इसको release कर सकते है यह बाहर निकाल सकते है इससे फाइदा किया है मैं आपको बताता हूं फिर इसको लगाएंगे और यहां पर इसको इसको दबाना है इसको यह ऐसे दबता है तो यह ऐसे यहां पर घूमने का दो पॉइंट है एक यहां से भी घूमता है यह देखिए यह यह आपकी तरफ मेरी तरफ चारों तरफ तीन सो साट डिगरी यह घूमता है ठीक है अब इसके उपर भी घूमने वाला दिया हुआ है ताकि आपका mobile phone पूरी तरह से कहीं भी घ पकड़ने में बहुत हलका लग रहा है लेकिन इसकी जो प्लास्टिक है विल्ड क्वालिटी है बहुत मजबूत है आपका phone ऐसे नहीं होगा कभी अधर कभी अधर कभी अधर चाहे DSLR हो इधर इधर बहुत ही मुझे यही थोड़ा सा डाउट था कि कहीं ऐसा ना हो लेकिन अगर ऐसे कर दिया और इस पर एक किलो को भजन भी रख दिया तो भी ऐसे ही रहेगा हाथ में पकड़ने पर एक मोटा सा मतलब मजबूत ग्रिप फील हो रहा है तो यहां पर यह सीधा सा है यह ऐसे करके आप इसे बना सकते हैं जैसे भी जितनी भी हाइट का अगर आपको ज्यादा हाइट लेनी है तो आप इसको थोड़ा पास रख सकते हैं ऐसे करके अगर आप थोड़ी कम हाइट लेनी है तो इसको थोड़ा सा ऐसे कर सकते हैं इस तरह से और अगर आपको इसे किसी पेड़ पर लटकाना है किसी डाली पर लटकाना है किसी एंगल सरीय पर लट आएगा तो यह चीज़ है बाकी कैसे यूज करते हैं मैं यूज करूँगा फिर आपको में बताता हूं नेक्स्ट वीडियो में इस बार आप देख लिजे क्या क्या चीज़े मिलिये यह सारी चीज़े हमें मिल जाती है तो यहां पर एक Bluetooth मिल जाता है Bluetooth switch इसके बाद यह आपका tripod मिल जाता है इसके बाद mobile holder मिल जाता है और यह इस बॉक्स में आया हुआ है डिजिटेक का डिजिटेक के बहुत सारे आइटम आते हैं मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहां से देख लेना तो बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है यह दिखी मैं पास से दिखा देता हूं आपको प्लास्टिक क्वालिटी जो है वो काफी ज्यादा अच्छी है दो जगे माउंट करने का ऑप्शन दिया हुआ है दो जगे और यह तीसरी जगे माउंट आप जानते हैं क्या है यह तीसरी जगे जो आप फॉन के उपर माइक लगाएंगे अगर ब्लॉगिंग करते हैं तो जो माइक लगाएंगे इसमें फिट हो जाएगा यहां पर किसी चीज में आराम से फिट हो जाएगा चाहें तो आप इसको चिपका भी सकते हैं ऐसे करके फिट हो जाएगा या उसका एक माउंट अलग आता है जो इसमें फिट हो जाएगा आप उसको आसानी से ले सकते हैं तो बहुत अच्छी क्वालिटी का है यहां पर मैं आपको पास से दिखा देता हूं क्योंकि फोटो में समझ में नहीं आता है इस तरह से हैं थोड़ा और पास से दिखाता हूं यह देखिए दो जगे से हैं एंगल बहुती हार्ड मतलब बहुती मस्ट प्लास्टीक है यहां अब आपको समझा देता हूँ कि आप सारी शुक्त शीजित कर सकते हैं अज करने कहीं कुछ नहीं होगा बहुत ही आशानी खिर और नहीं अब आप कर दिखाता हूं कि वह सब्हेंगा पार्ट बताऔर यह एंसों तो इसका क्या मतलब है तो उसका ये मतलब है इसको पहले सीधा करते हैं माल लीजिए अगर आपको थोड़ा सा आगे पीछे ले जाना है कहीं ऐसी दिवाल पर टांगा है कहीं कुछ करा है तो इसको ऐसे हलका सा खोलेंगे और इसको थोड़ा सा पीछे ले जाएंगे तो आप यहाँ पर दे गिरने का खत्रा रहता है तो इस तरह से कर सकते हैं और ट्राइब गोरिला के बहुत सारे काम है ब्लॉग하기 में चाहें आप कोई video record कर रहे हैं चाहें कहीं पार्क में बैठें कहीं भी लेटेस वीडियो के साथ